सो bpsc shikshak bharti 2023 का जो नोटिफिकेशन, शॉर्ट नोटिस जो पहले आया था, जिसमें कि एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ शिक्षक भर्ती की जानी थी, इसका जो नोटिफिकेशन है, डिटेल नोटिफिकेशन रिलीज हो गया है एंड इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होंगे फिफ्टींथ ऑफ june 2023 से। 15 जून से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे। सो बड़ी भर्ती है साल की bpsc shikshak bharti. काफ़ी जो वैकेंसीज आई हुई हैं, क्लास वन से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक के शिक्षक के लिए वैकेंसीज हैं। Class one to fifth, nine to tenth and eleven to twelfth. Vacancy काफ़ी अच्छी है, आप सभी देख ही रहे हैं। एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ वैकेंसीज है। इसके लिए eligibility क्राइटेरिया क्या है, qualification, age limit, selection procedure, salary, application fees, पूरा फुल इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दूंगी, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। सो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आप अगर शिक्षक भर्ती यानी शिक्षक टीचर की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं टीचर की जो वैकेंसीज आती हैं वो अदर पोस्ट के अपेक्षा जो अदर वैकेंसीज हैं उनसे थोड़ा डिफरेंट है, क्योंकि इनकी जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो टीचिंग के लिए अलग रहती है, बी एड, सी टेट, इस तरह से स्टेट लेवल का जो टेट। तो अगर आप टीचिंग की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसीज हैं, एलिजिबल हों तो अप्लाई जरूर कीजिएगा। एंड अगर आपको लगता है कि आपको इसमें अप्लाई करना चाहिए तो आप वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। एंड जो वैकेंसीज आई हुई हैं उसमें class one to fifth, nine to tenth and eleven to twelfth है। अगर आप कहेंगे तो इन तीनों के लिए मैं अलग अलग भी वीडियो अपलोड कर दूंगी, आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। ओके सो Friends, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So ये रहा इसका नोटिफिकेशन, अभी आप देख रहे हैं। शिक्षा विभाग बिहार के अंतर्गत विद्यालय अध्यापक के कुल एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय नागरिक तथा बिहार राज्य के स्थायी निवासी उम्मीदवारों से ऑनलाइन एप्लीकेशंस इनवाइट किए जा रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पर पोस्ट डिटेल दी गई है। सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे प्राथमिक विद्यालय के यानी वर्ग क्लास जो फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के जो टीचर हैं उनके लिए। तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट देख रहे हैं सामान्य, उर्दू एंड बांग्ला, ठीक है। कैटेगरीज वाइज भी आप यहाँ वैकेंसीज देखेंगे। अनारक्षित के लिए कितनी है ये पूरा दिया गया है। अनारक्षित महिला कैंडिडेट के लिए, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिलाओं के लिए यानी फीमेल कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पर रिजर्व रखी गई है। सभी कैटेगरीज वाइज आप मेल एंड फीमेल सभी की लिस्ट यहाँ पर देख सकते हैं। टोटल आप यहाँ देख रहे हैं कुल सात हज़ार seventy nine thousand nine hundred forty three class one to fifth के लिए। अब इसमें आप श्रेणी देखेंगे तो विद्यालय अध्यापक अराजपत्रित पद रहेगा। प्रतिमाह आपकी जो सैलरी पर मंथ रहेगी वो पच्चीस हज़ार पर मंथ आपकी सैलरी है एंड साथ में जो भी अलाउंसेस आपको दिए जाएंगे वो इसमें इंक्लूड होंगे। स्थायी भर्ती है, परमानेंट भर्ती है एवं नई पेंशन योजना के नियमानुसार यह अनुमान्य है।
परिवीक्षा अवधि यहाँ पर यानी प्रोबेशन पीरियड टू ईयर का रहेगा। दो साल का प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट होने पर आपको यहाँ पर परमानेंट यानी स्थायी भर्ती आपकी कर दी जाएगी। इसके बाद देखेंगे सेकंड यहाँ पर दिया गया है क्लास नाइन टू टेन तक के टीचर के लिए। अगर आप क्लास नौ से दस तक के टीचर बनना चाहते हैं तो इसके लिए भी आप सब्जेक्ट देखेंगे हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, अरबी, फारसी, बांग्ला। कैटेगरीज वाइज यहाँ पर भी आप देखेंगे मेल फीमेल सभी के लिए कैटेगरीज वाइज दी गई है। टोटल वैकेंसीज यहाँ आप देख रहे हैं बत्तीस हजार नौ सौ सोलह, बत्तीस हजार नौ सौ सोलह ये नाइन टू टेंथ क्लास के टीचर की वैकेंसीज हैं। इसके बाद अगर हम देखें इस जो नाइन टू टेंथ क्लास के टीचर हैं इनके लिए सैलरी इकतीस हज़ार पर मंथ रहेगी, साथ में आपके जो भी अलाउंसेस रहेंगे वो इंक्लूड होंगे। स्थायी भर्ती है, प्रोबेशन पीरियड यहाँ पर भी टू ईयर का रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट है इलेवन टू ट्वेल्थ तक के टीचर के लिए, क्लास ग्यारह और बारहवीं के अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो इनके लिए टोटल वैकेंसीज यहाँ पर सब्जेक्ट देख लीजिए, फिर हम टोटल वैकेंसीज भी देख लेंगे। सब्जेक्ट यहाँ, एक मिनट, यहाँ पर सब्जेक्ट आप देख रहे हैं जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान यानी zoology, botany, chemistry, physics, okay, अर्थशास्त्र, भूगोल, इतिहास, गृह विज्ञान, संगीत, दर्शन शास्त्र, राजनीति शास्त्र, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज, एक मिनट। इसके बाद है एंटरप्रेन्योरशिप, एंटरप्रेन्योरशिप। सो यहाँ पर टोटल वैकेंसीज भी आप देख सकते हैं, सभी सब्जेक्ट में कितनी कितनी वैकेंसीज आई हुई हैं। इसके अलावा यहाँ पर और भी है अरबी, बांग्ला, भोजपुरी, कंप्यूटर विज्ञान, अंग्रेजी, हिंदी, मगही, मैथिली, पाली, फारसी, प्राकृत, संस्कृत और उर्दू। टोटल 57,602, यानी सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज आई हैं वो फर्स्ट क्लास से सिक्स्थ क्लास, फिफ्थ क्लास तक के टीचर के लिए है, सेवेंटी थाउजेंड प्लस थी। उसके बाद यहाँ पर इलेवन एंड ट्वेल्थ क्लास की हैं, फिफ्टी सेवन थाउजेंड प्लस हैं। एंड जो नाइन्थ और टेंथ के जो टीचर हैं उनके लिए थर्टी टू या थर्टी फाइव प्लस अभी हमने देखी। ओके, सो यहाँ पर अगर आप इलेवन ट्वेल्थ के टीचर बनते हैं तो बत्तीस हज़ार मूल वेतन यहाँ पर है, साथ में अलाउंसेज रहेंगे, अराजपत्रित पद है, टू ईयर का यहाँ पर प्रमोशन पीरियड यहाँ पर रहेगा। योगदान की तिथि में दो वर्ष की अनु अवधि परीक्षमान अवधि मानी जाएगी एवं परीक्षा अवधि संतोषजनक नहीं पाए जाने पर एक वर्ष की और भी यहाँ पर बढ़ा दी जाएगी अगर संतुष्ट नहीं होते। वैसे यहाँ पर प्रोबेशन पीरियड सभी का सक्सेसफुल कंप्लीट हो ही जाता है और स्थायी भर्ती आपको मिल जाती है किसी भी पोस्ट पर हो। ठीक है, अब यहाँ पर दिया गया है विद्यालय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु अनिवार्य अर्हता निम्नवत है। तो यहाँ पर हम यहाँ देखेंगे भारत का नागरिक हो एवं बिहार राज्य का स्थायी निवासी हो। ठीक है, भारतीय अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा समय समय पर निर्धारित शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता धारता धारित करते हो, यानी जो भी टीचर के लिए रिक्वायरमेंट रहती है वो आपके पास होनी चाहिए। अब वन टू फिफ्थ यानी फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो आपके पास क्या क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो देख लेते हैं। मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स के साथ आपने उच्चतर माध्यमिक तथा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा आपने किया हो, ट्वेल्थ में आपका 50 परसेंट हो और दो साल का आपका प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में प्राइमरी एजुकेशन में अगर आपका डिप्लोमा है तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास ये नहीं है तो इसके बाद आपका सेकंड ऑप्शन है मिनिमम 45 परसेंट मार्क्स के साथ आपका उच्चतर माध्यमिक हो, साथ में आपने द्विवर्षीय डिप्लोमा किया हो जो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद 2002 के अनुसार प्राप्त किया हो। अगर ये भी नहीं है तो न्यूनतम 50 परसेंट मार्क्स के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके इक्विवेलेंट आपने किया हो, साथ में फोर ईयर का अगर प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में स्नातक यानी बी एल एड हो तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद न्यूनतम 50 परसेंट मार्क्स के साथ उच्चतर माध्यमिक में तथा पास आउट हो 50 परसेंट के साथ और शिक्षा शास्त्र में द्विवर्षीय डिप्लोमा हो तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपने ग्रेजुएशन किया है, ग्रेजुएशन और प्रारंभिक शिक्षा में द्विवर्षीय डिप्लोमा, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मीन्स टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपके पास डिप्लोमा या डिग्री आपके पास होना चाहिए। न्यूनतम 55 परसेंट मार्क्स के साथ या उसके इक्विवेलेंट आपने स्नातकोत्तर पीजी भी किया हो, साथ में आपने तीन वर्षीय बी एल एम एड किया है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो ये इतनी सारी कंडीशंस हैं, अगर आप इनमें से किसी एक को भी फुलफिल करते हैं अप्लाई कर सकेंगे। इसके अलावा इसमें दिया गया है कि यहाँ पर जो भी इन्होंने रिक्वायरमेंट दी गई है, जिसने एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान से शिक्षा स्नातक की उपाधि प्राप्त की हो, उसे कक्षा एक से पाँच तक पढ़ाने का पढ़ाने के लिए विद्या विद्यालय अध्यापक के रूप में नियुक्त किया जा सकेगा। लेकिन इस प्रकार के विद्यालय अध्यापक के रूप में नियुक्त व्यक्ति को मूल कोटि के विद्यालय अध्यापक के रूप में नियुक्त होने के दो साल के भीतर आपके लिए एनसीटीई द्वारा मान्यता प्राप्त प्राथमिक शिक्षा में छः महीने का एक ब्रिज कोर्स होता है, वो आपको कंप्लीट करना होगा। सेकंड, इसी तरह से कंडीशंस यहाँ पर भी दी गई है कि जिसने भी एनसीटीई से मान्यता प्राप्त संस्थान से तीन वर्षीय अगर बी एड एम एड भी किया हुआ है, कक्षा एक से पाँच तक के लिए आप पढ़ा तो सकते हैं, लेकिन इसमें भी आपको दो साल के भीतर राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त प्राथमिक शिक्षा शास्त्र में अनिवार्य रूप से छह महीने का ब्रिज कोर्स, यानी यहाँ पर आपको ब्रिज कोर्स करना पड़ेगा। एक से पाँच के उर्दू पदों पर बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड या मौलाना मजहरुल रूल हक अरबी एवं फारसी विद्या विश्वविद्यालय पटना द्वारा प्रदत्त मौलवी आलिम अथवा किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से उर्दू में इंटरमीडिएट अथवा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से उर्दू में स्नातक योग्यता मान्य रहेगी। ओके, सो यहाँ पर ये कंडीशंस दी गई हैं। इसके बाद हम देखेंगे सामान्य विषयों के लिए कक्षा 9 से 10 के लिए, तो 9 से 10 के लिए सामान्य जो विषय थे उसके लिए आपने विषय समूह में कम से कम 50% अंक के साथ आपने अपना ग्रेजुएशन या पीजी, इनमें से कोई एक भी अगर आपके पास है, पीजी भी किया है तो भी और ग्रेजुएशन किया है तो भी, लेकिन उसके साथ आपने बीएड होना चाहिए, अप्लाई कर सकेंगे। या किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपने ग्रेजुएशन या पीजी किया हो कम से कम 45% मार्क्स के साथ, अगर आपके 50% नहीं है तो 45 से है तो उसके साथ में आपका यहाँ पर दिया गया है अधिनियम के अनुसार यहाँ पर अधिसूचित राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के अनुसार राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त संस्थान से शिक्षा में बीएड आपका होना चाहिए। ठीक है, ये दो कंडीशंस हैं। इसके बाद राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त किसी भी संस्थान से विषय समूह में बीएड या बीएससी एड 4 वर्षीय अगर आपके पास है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन 9 से 10 तक के टीचर के लिए शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक योग्यता के अनुसूचित जाति, जनजाति, अंतत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को न्यूनतम अर्हता में 5% की छूट भी दी जाएगी। ये ऊपर की जो वैकेंसीज थी उसमें भी है। इसके बाद 9 से 10 के जो मैथ के टीचर हैं, विज्ञान के टीचर हैं, सामाजिक विज्ञान के टीचर हैं, इनके लिए रिलेटेड सब्जेक्ट से आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैथ, तो आपका स्नातक लेवल पर यानी ग्रेजुएशन लेवल पर आपका मैथ सब्जेक्ट होना चाहिए, साथ में फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस या रसायन विज्ञान, सांख्यिकी विज्ञान में से कोई दो सब्जेक्ट हो, या इंजीनियरिंग से आपने ग्रेजुएशन किया है जिसमें मैथ आपका सब्जेक्ट है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो 9 से 10 तक के लिए आपका ग्रेजुएशन लेवल पर रिलेटेड सब्जेक्ट्स होना चाहिए जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद कक्षा से 12 के लिए तो इसमें आपका स्नातकोत्तर माना जाए, मांगा जाएगा। स्नातकोत्तर मीन्स आपका पीजी मांगा जाएगा रिलेटेड सब्जेक्ट से, जिस भी सब्जेक्ट में यहाँ पर वैकेंसीज आई हुई हैं। साथ में यहाँ पर बीएड, एमएड ये आपका मांगा गया है। ओके, सो फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए आपके ग्रेजुएशन लेवल पर कौन-कौन से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए वो यहाँ पर दिए गए हैं। फिजिक्स के लिए कौन सा होना चाहिए, ठीक है। सो आप इसको देख लीजिए। देखिए अब सभी का अगर मैं एक एक करके सारी लाइन एक्सप्लेन करूंगी वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा। सो अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। 1 टू 5th क्लास के टीचर का मैं अलग से अपलोड कर दूंगी वीडियो फुल इन्फॉर्मेशन के साथ, एंड 9 टू 10 या 11 टू 12 जिसका भी आप चाहते हैं आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा। एक ही वीडियो में सभी को अच्छे से एक्सप्लेन करने पर वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर राज्य सरकार एवं केंद्र सरकार द्वारा समय समय पर जो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट कराए जाते हैं ना, वो भी आपका होना चाहिए। जैसे कि प्राथमिक शिक्षक के लिए 1 टू 5 के लिए सीटेट का पेपर फर्स्ट आपके पास हो या फिर बिहार स्टेट का पेपर फर्स्ट आपने क्लियर किया हो, दोनों में से कोई एक आपके पास हो, अप्लाई कर सकते हैं। माध्यमिक विद्यालय के लिए एस टेट पेपर फर्स्ट एवं उच्चतर माध्यमिक विद्यालय अध्यापकों के लिए एस टेट पेपर सेकंड में उत्तीर्ण होना जरूरी है। ठीक है, यहाँ पर सीटेट नहीं है, सीटेट प्राथमिक शिक्षक के लिए इन्होंने बोला है।
इसके बाद प्राथमिक शिक्षक के लिए सीटेट अथवा बीटेट। ओके, एज लिमिट देखेंगे तो सभी पदों पर नियुक्ति हेतु मिनिमम जो एज है वो आपकी जो एज काउंट की जाएगी वो 1 अगस्त 2023 के बेस पर काउंट की जाएगी। अब जो वन टू फिफ्थ यानी प्राथमिक विद्यालय के जो टीचर हैं उनके लिए एज मिनिमम 18 होना चाहिए, मैक्सिमम 21, 18 से 21 साल। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को रिलैक्सेशन मिल जाएगा, आयु सीमा में छूट भी मिल जाएगी यहाँ पर जो भी रिजर्व कैटेगरीज से बिलोंग करते हैं। ओके, सो यहाँ पर अपर एज लिमिट सभी कैंडिडेट के लिए भी दी गई है। अनारक्षित फीमेल के लिए 40 है, अधिकतम आयु अनारक्षित मेल के लिए 37 ईयर रखी गई है। सो ये आपके प्राथमिक विद्यालयों के लिए अभ्यर्थियों की न्यूनतम आयु 1 अगस्त 2023 के बेस पर ये काउंट की जाएगी। ठीक है, अब आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो उसको देख लीजिएगा। सिलेक्शन प्रोसीजर में आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा, एमसीक्यूज टाइप्स होगा रिटन एग्जामिनेशन, जिसमें आपका भाषा के लिए आप देख रहे हैं। ओके, रिटन एग्जामिनेशन में सब्जेक्ट वाइज दिया गया है, सौ सौ क्वेश्चन आएंगे। जैसे भाषा अर्हता में लैंग्वेज जो रहेगी उसमें हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, सेवन दो भाग में रहेगा, दो घंटे का टाइमिंग रहेगी। इसमें प्राथमिक से उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए सभी के लिए यहाँ पर ये एग्जाम देना होगा भाषा का। सामान्य अध्ययन जो रहेगा वो 120 क्वेश्चन आएंगे, दो घंटे का टाइमिंग है, 120 मार्क्स का रहेगा। ये प्राथमिक विद्यालय के टीचर्स के लिए रहेगा सामान्य अध्ययन। विषय एवं सामान्य जो रहेगा ये 9 से 10 के जो टीचर होंगे, नाइन्थ टू टेंथ क्लास के टीचर, माध्यमिक विद्यालय के टीचर, उनके लिए रहेगा 120 क्वेश्चन, 120 मार्क्स, 2 आवर्स का टाइमिंग। इसके बाद अध्ययन आ, में दिया गया है ये आ, इसके बाद विषय एवं सामान्य अध्ययन, तो ये 11 टू ट्वेल्थ क्लास के लिए रहेगा विषय एवं सामान्य अध्ययन, जिसमें 120 क्वेश्चंस रहेंगे, 120 मार्क्स के रहेंगे, 2 आवर्स का टाइमिंग दिया जाएगा। डिटेल में एक्सप्लेनेशन के लिए मैं आपको आ, अलग से वीडियो अपलोड कर दूंगी। इंटरव्यू आपका इसमें नहीं होगा, ठीक है, ओनली रिटन एग्जामिनेशन आपका इसमें रहेगा। एप्लीकेशन फ़ीस देखेंगे तो यहाँ पर आपकी जो शुल्क रहेगा, जो फीस रहेगी वो यहाँ पर आपकी टू हंड्रेड रुपीज़ है, टू हंड्रेड रुपीज़ रहेगी सामान्य कैंडिडेट के लिए। ये आपकी बायोमेट्रिक फ़ीस के रूप में लिया जाएगा टू हंड्रेड, और उसके अलावा आपकी कैटेगरी के अनुसार अलग रहेगा, जिसमें आपका सामान्य जो कैंडिडेट है उनके लिए सात सौ पचास रुपये है, अनुसूचित जाति जनजाति के लिए दो सौ रुपये है, सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग की सभी फीमेल कैंडिडेट के लिए दो सौ रुपये रहेगी, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए भी दो सौ रहेगी। इसके अलावा जितने भी अन्य कैंडिडेट हैं उन सभी को सात सौ पचास एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर पे करनी होगी। ओके, एप्लीकेशन स्टार्टिंग डेट आप देख रहे हैं पंद्रह जून से स्टार्ट हो जाएंगे, बारह जुलाई तक आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। सो अभी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, पंद्रह जून से एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे। वैसे मैंने आपके सारे जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सारे क्लियर कर दिए हैं, फिर भी आपको लगता है क्योंकि एक ही वीडियो में इतना सब कुछ कवर करना मुश्किल है, आप चाहें तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, तो मैं सभी जो टीचर्स वाइज अलग अलग क्लासेस की जो निकली हुई हैं वैकेंसीज प्राथमिक विद्यालय एंड अलग अलग, उन सभी के लिए मैं सेपरेट वीडियो अपलोड कर दूंगी। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.